Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how not to fetch API data in React.js. जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा औसम है क्योंकि आज से हम पोकेमॉन का जो ये कार्ड है उसको क्रिएट करने जा रहे हैं। एंड जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया था प्रीवियस वीडियो में इतने सारे कार्ड्स सर्च फंक्शनैलिटी वो होगा हमारा प्रोजेक्ट यूज इफेक्ट वो खत्म होने पे तब मैं आपको बताऊंगा। बट फिलहाल अभी कुछ दो तीन दिन हम इस कार्ड पे काम करेंगे एंड मैं आपको ये बताऊंगा इस कार्ड को प्रॉपरली एकदम बेस्ट प्रैक्टिसेस के थ्रू आप कैसे क्रिएट कर सकते हो इन React.js. एंड वंस आपको ये तीन चार वीडियो का कॉन्सेप्ट पता चल गया ना, believe me you will be king. Whether application, चाहे कोई भी डेटा हो, चाहे GitHub यूजर्स हो, चाहे वो कोविड एपीआई कैसा भी हो, सब आप बहुत इजीली टैकल कर लोगे। ठीक है, यहाँ पे सारे बेस्ट प्रैक्टिसेस आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, promises, async await, try catch handling, ये सब वो सब बहुत सारी चीज़ें होंगी जो आने वाले कुछ तीन चार दिन में आपको पता चलने वाला। And finally we will create our awesome Pokemon card basically project जिसमें मज़ा आ जाएगा, मज़ा ही आ जाएगा। ठीक है, ऑलराइट गाइस, तो uh, सबसे पहले तो आप मेरा folder structure देख लीजिए एक बार, वन मोर टाइम, जहाँ पे hooks we have this use effect hook, उसके अंदर मैंने एक क्रिएट की how not to fetch API in JSX and then Pokemon dot C S S का मैंने कार्ड बनाया हुआ है, बेसिकली सी एस एस है यहाँ पे। ठीक है, तो इसको मैं हटा रहा हूँ, इसको एज इट इज़ रख रहा हूँ। अब हम डेटा कैसे फेच ना करें, देखो तो नॉर्मली जावास्क्रिप्ट में भी हम बहुत इजीली fetch API का यूज़ करते थे, यहाँ पे भी हम fetch API का यूज़ कर सकते हैं। सो इट्स अ फेच, है ना, यहाँ पे आप ये रख दीजिए। ठीक है, अब ये जो पर्टिकुलर एपीआई मैंने आपको दिखाया यहाँ पे, मैं आपको दिखाना चाहूँगा कुछ जो आपको इस तरीके से दिखाई देता है, जहाँ पे आपको एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट्स मिल रहा है, जहाँ पे आपको हंड्रेड पोस्ट मिलता है with user ID, ID, title and then body. Don't worry, कल से हम पोकेमॉन के ऊपर जाएंगे, अभी जस्ट मैं आपको नॉर्मली दिखा रहा हूँ इस तरीके से। ठीक है, तो ये मैंने ऐड कर दी। ठीक है, तो अब होता क्या है, जब भी आप फेच मेथड का यूज़ करते हो ये आपको प्रॉमिस रिटर्न करता है, एंड उसको हैंडल करने के लिए we have this then method, जिसके अंदर एक कॉल बैक फंक्शन आप दोगे, है ना, जहाँ पे आप डायरेक्टली लिख दो इस तरीके से रेस्पॉन्स। तो होता क्या है, जब आप इस मेथड को कॉल करते हो, इस एपीआई को, तो जो भी डेटा है वो इस रेस्पॉन्स में आपको मिलता है। अब उस रेस्पॉन्स को गाइस हमें करना क्या होता है कि उसको जेसन फॉर्मेट में हमें कन्वर्ट करना होता है ताकि उसके साथ हम खेल सके। फिर अगेन आपको डॉट then use करना है। अब वो जो रेस्पॉन्स वाला जो डेटा है, अब आई मीन जब आपने उसको जेसन में कन्वर्ट किया तो डेटा आपको चाहिए ना, तो उसको अब मैं यहाँ पे जो चेनिंग देन है उस पर मैं उसको गेट करूँगा एंड यहाँ पे मैं कंसोल डॉट लॉग आपको डेटा मैं दिखा सकता हूँ। एंड यहाँ पे एक और डॉट मैं दूंगा and here we have this at the end में कैच मेथड, उसमें भी गाइस आप देखो कॉल बैक फंक्शन है जहाँ पे आपको एरर मिलता है। बेसिकली इस पर्टिकुलर जब fetch API आप यूज़ कर रहे हो उस बीच अगर कहीं पे भी कुछ भी एरर या रहा तो वो ये कैच कर लेता है एंड उसको भी हम बहुत इजीली एरर करके इस तरीके से दिखा सकते हैं।
Simple. And guys, if you don't know what is promises and how to deal with promises, then I highly recommend to check out my world best JavaScript course. I think आपको इस वाले पर्टिकुलर एडवांस पार्ट में देखने मिलेगा प्रोमिसेस। एंड मैं आपको जल्दी से मेरा, आप देख सकते हो ये जो PPT है, ये मेरा वर्ल्ड बेस्ट जावास्क्रिप्ट की PPT जहाँ पे 200 से ज़्यादा एनिमेटेड स्लाइड्स है। कल के वीडियो में मैंने आपको ये एपीआई दिखाया था, एडवांस स्क्रिप्ट कितना कुछ है, देखो fetch API and then promises. तो गाइस आप देख सकते हो उसको मैंने जस्ट स्लाइड शो पे रख दी है। ये promise is like a place holder for the results of an asynchronous operation. Simple है ना, आप किसी को प्रॉमिस करते हो चलो ठीक है, आ, हेलो कल मैं आता हूँ चार बजे मिलने आपसे, आपने किसी को प्रॉमिस कर दी कि कल के दिन मैं चार बजे आता हूँ, ये प्रॉमिस हो गया। अब ध्यान से देखना, जब तक कल के दिन का चार नहीं बज जाता, मतलब जब तक कल नहीं आता एंड चार नहीं बज जाता, तब तक कोई गारंटी नहीं कि वो सक्सेसफुल होगा या नहीं होगा, समझ रहे हो ना। सेटल्ड मतलब कल के दिन चार बजे तक हमें नहीं आइडिया, इधर इट विल बी रिजॉल्व्ड या मतलब सक्सेस हुआ, और इज आई मीन और इज इट रिजेक्टेड, मतलब हम मिलने नहीं गए चार बजे, समझ रहे हो। प्रॉमिस सिंपल है, मैंने प्रॉमिस की कि कल दोपहर चार बजे मैं आपसे मिलूंगा, शाम में चार बजे मिलूंगा। अब कल चार बजे ही बताएगा तभी हमें पता चलेगा कि मैं मिलने गया या नहीं गया, मैंने प्रॉमिस को फुलफिल्ड की या मैंने प्रॉमिस को रिजेक्ट कर दिया, तोड़ दिया। बस यही है, यहाँ पे भी वही है। प्रॉमिस जब तक चार नहीं बजता आपका वो जाएगा पेंडिंग स्टेज में, एंड अगर चार बज गया तो उसके बाद दो ही आउटपुट आएगा, या तो वो, अ, मैं गया या तो मैं नहीं गया। This is your promise. And जब तक डेटा नहीं आता we need to wait, await, हमें वेट करना पड़ता है, ठीक है। एंड ये तो सिर्फ बहुत, अ, बेसिक लेवल में मैंने बताया, जब आप वीडियो देखोगे मेरा एक्चुअल जावास्क्रिप्ट वाला तब आपको पता चलेगा, बहुत ऑसम तरीके से मैंने आपको डील करके बताया। प्लीज़ चेकआउट कीजिएगा, मैं ऐसी वर्ल्ड बेस्ड नहीं बोल रहा, एक बार आप देखो आपको खुद रियलाइज होगा। ऑलराइट, तो, अ, देख लीजिएगा इसे, यहाँ पे मैंने इतना काम किया, dot then dot then a chaining method and then catch में एरर पकड़ता है। तो, अ, मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ हमारे कोड पे ओवर हो इस जगह पे, तो अगर मैं रिफ्रेश कर दूँ तो आपको कुछ डेटा इस तरीके से सिर्फ डेटा दिखाई दे रहा है एंड मुझे यहाँ पे डेटा मिल रहा है, सौ सौ डेटा मुझे यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। अब उस डेटा को मुझे यहाँ पे दिखाना भी है, समझ रहे हो। अब मैं यहाँ पे वो डेटा को कैसे दिखाऊँ मेरे यूजर इंटरफेस पे, क्यों? क्योंकि रूल क्या बोलता है, जब भी कोई आप ऐसे डेटा के साथ डील कर रहे हो जिसकी वैल्यू चेंज होने वाली है, then we need to use use state hook, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ const, let's go with API data, set API data and then we have a use state, and यहाँ पे इनिशियल वैल्यू में एक एरे रख दे रहा हूँ, एक एम्प्टी एरे, बिकॉज हमें मालूम है कि वो एक एरे हमें मिल रहा है, एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट है। तो सेट एपीआई का डेटा मैं लूँगा यहाँ पे, इस जगह पे जाके मैं अब ये कंसोल की मुझे कोई नीड नहीं है, डायरेक्ट मेरा जो सेट एपीआई का डेटा लेके मैं यहाँ पे वो, आ, या डेटा जो है मैं पास कर दे रहा हूँ।
ठीक है। अब ये जो मेरा एपीआई का डेटा है ये तो गाइस बोलने की कोई जरूरत है ही नहीं अब यहाँ पे, है ना। So we have this API का data dot map, we have this fat arrow function जिसमें रिटर्न होगा हमारा एल आई का एलिमेंट, एंड यहाँ पे let's go with current, uh, data, ठीक है। एंड यहाँ पे बहुत ईजिली अब आप टैकल कर सकते हो, एंड that is कि नो मैटर what पहले तो आपको की लगेगा, एंड द ब्यूटी इज कि हमारे पास ऑलरेडी करंट, uh, डेटा में ही हमारे पास आईडी है, एंड यहाँ पे करंट डेटा डॉट पोस्ट। अब ये जो करंट डेटा डॉट आईडी है ये तो आप देखो ना हर एक फील्ड पे we have this ID, and by the way post करके कुछ नहीं है, वी हैव दिस बॉडी, हाँ या तो टाइटल है, टाइटल ऐड कर लेता हूँ मैं, ठीक है। आईडी सबके पास है एंड आईडी सबका अलग है, तो यहाँ पे वी हैव दिस टाइटल, ठीक है। तो ये मेरा काम हो गया। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड देन रिफ्रेश करता हूँ, तब आप देखिए कि use state is not defined, perfect, use state is not defined, and पता नहीं क्या हो गया, सजेशन भी नहीं आ रहा है। Import, uh, use state from our React library, this is it. And या बूम गाइस, सी मुझे मेरा डेटा आ गया एंड कितनी ईजिली हमने इसके साथ डील कर दी एंड काम हो गया। बट आज का वीडियो का टाइटल था कि how not to fetch API data in React application, but मैंने तो फेच करके बता दी, डेटा भी मुझे मिल रहा है बहुत औसम तरीके से। बट प्रॉब्लम बताता हूँ, जब आप नेटवर्क पे जाओगे एंड, uh, एक चीज़ नोटिस कर रहे हो गाइस, यहाँ पे ये देखो क्या हो रहा है, बॉटम पे ध्यान से देखिए, ये जो पार्ट है रिक्वेस्ट इन्फिनिट लूप पे वो जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, इन्फिनिट लूप पे वो जा रहा है, इन्फिनिट लूप पे वो चला गया। तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है, दिस इज टोटली रॉन्ग, ये आप नहीं कर सकते भाई। मैं एक काम करता हूँ, ये आप नहीं कर सकते, दिस इज इट, बात ही ख़त्म, ये नहीं कर सकते थे हम। अब इसको हटा रहा हूँ मैं, स्टॉप कर रहा हूँ, ठीक है। फाइनली ऐसी अब आप देखोगे एक्चुअल में होना सिर्फ तीन ही रिक्वेस्ट था, बट वो इन्फिनिट लूप पे गया। क्यों? क्योंकि द मोमेंट आपने इस फंक्शन को कॉल की, फेच एपीआई को कॉल किया एंड आपने ये जो सेट एपीआई है इसको कॉल किया, तो तब क्या होगा, ये हमारा जो एक्चुअल स्टेट वेरिएबल उसकी वैल्यू को ये चेंज कर देता है। द मोमेंट इसकी एपीआई की वैल्यू चेंज हुई, ये फंक्शन जो है, ये सॉरी, जो कंपोनेंट वापस री रेंडर हो गया, वापस ये री रेंडर हुआ, ये तो डायरेक्ट बाहर है, वापस ये एपीआई को कॉल गया, वापस इसने इसको, अ, अपडेट कर दी, आई मीन सेट एपीआई ने वैल्यू को अपडेट कर दी, वापस अपडेट मतलब वापस री रेंडर, ये साइकिल चलता जाएगा, चलता जाएगा, चलता जाएगा एंड ज़िंदगी में रुकेगा नहीं। तो ये हम नहीं कर सकते।
दो आउटपुट आपको मिल गया था, कोई प्रॉब्लम नहीं था, बट बिहाइंड द सीन कितने रिक्वेस्ट आप देख रहे हो ना, रिक्वेस्ट पे रिक्वेस्ट शेयर करते जा रहा था। ये एक टाइम आएगा जब खत्म सब, आपकी जो स्पेस बची हुई मेमोरी सब उड़ जाएगी, ठीक है। सो ये था वो तरीका जो आपको अपनाना नहीं है। एंड कल की वीडियो में मैं अब आपको ये बताऊंगा कि कैसे अब आप इसको टैकल कर सकते हो with the help of use effect hook, क्योंकि बहुत क्लियरली है, मैंने आपको बताया भी कि यूज इफेक्ट हुक आपको तब यूज़ करना है जब आप एक्सटर्नल सोर्स या एक्सटर्नल डेटा के साथ डील कर रहे हो। एंड ऑब्वियसली ये जो डेटा है ये React का डेटा नहीं, एक एक्सटर्नल एपीआई का डेटा है जो मैं गेट कर रहा हूँ। तो गाइस कल का वीडियो बहुत मजा आने वाला है, ये तो जस्ट एक डेमो था, कल से हम एक्चुअल हमारा जो पोकेमॉन है उसके साथ हम खेलने वाले। So guys are you excited? And I hope अभी तक तो आपको री रेंडर का कॉन्सेप्ट, कब री रेंडर होता है कब नहीं होता है, कैसे उसके साथ डील करना है, सब के बारे में आइडिया आ चुका होगा। तो कल से वीडियो बहुत ही ज़्यादा औसम होने वाला। फाइनली ये जो पिकाचू दिखने वाला, कल हम इसको क्रिएट करने वाले। I am super excited, hope आप भी उतनी ज़्यादा एक्साइटेड हो। तो गाइस ये हमारे जो प्लेलिस्ट है उसको चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, ऐसे ऑसम वीडियोस देखते रहने के लिए अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ कल के वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.